आई पेल तो हचार तेई से पहले चैनिक सूपर किंग्स को लगा तगड़ा जटका चैनिक सूपर किंग्स के स्टार तेज गेंदवाज काईल जैमिसन हो सकते हैं बाहर ये चार गेंदवाज ले सकते हैं उनकी टीम में जगह है जानेंगे कौन है ये चार गेंदवाज वीड अगर आप सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को जोईन करें लिंक आपको डिस्क्रिप्टिन में मिल जाएगी IPL 2023 का सीजन अव जादे दूर नहीं है बहुत ही जल्द IPL का सेडियूल भी जारी होने वाला है आपको बता दें IPL सुरू होने से पहले ही चैनली सोपर किंग्स के लिए एक बुरी ख़वर आ रही है चैनली सोपर किंग्स के इस्टार तेज गेंदबाज काईल जैमी सन चोटिल हो चुके हैं आपको बता दें उन्हें न्यूजिलेंड की टीम से भी बाहर कर दिया गया है ख़वरों की माने तो काईल जैमी सन की चोट गमभीर हो सकती है ऐसे में वो IPL 2000 ते इसका सीजन मिस कर सकती है निश्चेत तोर पर काईल जैमी सन का बाहर होना चैनी सोपर किंग्स के लिए एक तगड़ा जटका है क्योंकि काईल जैमी सन चैनी सोपर किंग्स के पिरमुख गेंदबाजों में से एक रहने वाले हैं अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर काईल जमी सन बाहर होते हैं तो पतोर रिप्लिस्मेंट कौन सा गेंदवाज टीम के साथ है जुड़ सकता है यहाँ पर चार ऐसे ही खिलाडियों के नाम सामने आ रहे हैं पहला नाम है मिचिल इस्टार्क का मिचिल इस्टार्क ऑस्टेलिया के दिगजिक गेंदवाज है हाला कि पछले 8 साल से वो IPL में नहीं खेले हैं लेकिन खबरों की माने तो मिचिल इस्टार्क इस सीजन में बापसी कर सकते हैं यहां पर दूसरा नाम है दसुन सनका का दसुन सनका स्रीलंका के कप्तान है दसुन सनका ना सिर्फ तेजगती से गेंदवाजी करते हैं बलकि निचलिकरम में बल्लेवाजी भी कर सकते हैं दसुन सनका भी एक बहतरीन रिप्लेसमेंट सावित होंगे यहाँ पर तीसरा नाम है टॉम करण का टॉम करण इंगलेंड के बहतरीन गेंदबाजों में से एक माने जाते हैं टॉम करण इस समय काफी यूबा खिलाड़ी भी हैं और आने बाले समय में चैने सुपर किंग्स के लिए महत पून खिलाड़ी भी बन सकते हैं यहाँ पर चौथा और आखरी नाम है गराल्ड कॉट जी का गराल्ड कॉट जी लगतार अच्छा प्रदर्सन कर रहे हैं आपको बता दें साउथ अफरीका टी 20 लीग में उन्होंने काफी अच्छा प्रदर्सन किया है सिर्फ नौ मुकावलों में उन्होंने 17 विकेट जटके हैं गराल्ड कॉट जी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें